सब्सक्राइब करे मेरे चैनल स्पाइडा को और बेल आइकॉन दबाए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जिसके संबंद में जानकर आप चौक जाएंगे तरअसल ये मंदिर उडीसा के टिटलागर के करीब एक पहाड के पास है इस मंदिर के अंदर महादेव और पार्वती की मूर्ती विराजमान है इस मंदिर के गर्ब्रिह के बाहर जहाँ टेम्परेचर 50 डिग्री के पार होता है और बहुत अधिक मात्रा में गर्मी होती है वही गर्ब्रिह के अंदर इतनी ठंड रहती है कि पुजारी को कंबल तक ओड़ना पड़ जाती है। आपको ये बता दी कि मंदिर के मुख्य गर्ब्रिह में फेंट कूलर और एसी जैसे साधनों की किसी भी तरह से कोई व्यवस्था नहीं है लेकिन फिर भी यहां बहुत ठंड रहती है। यहां इतनी ज्यादा ठंड होती है कि यहां मुझूद पुजारी अपने साथ गर्म कप दे रखते हैं। ठंड की वजह इस मंदिर के पुजारी ये जानकारी देते है कि शायद मूर्तियों में से एतनी ठंडी हवा निकलती है कि पुरे गर्ब्रिह को ठंडा कर देती है।